हेलो फ्रेंज नमस्ते सब कैसे हैं आसा करते हूं सब अच्छे हो गया लो फिर लेकर आगई एक और नई रेसिपी सिंपल सा लेमन राइस जो बिल्कुल ही सिंपल है देखिए हमारा कड़ाई हो गया गरम अब इसमें डालूंगे में एक चमच तेल तेल हमारा गरम हो जाए त अब इसमें डाल दूंगे एक दाल चिनी एक छोटी सीलाइची डालूंगे अब इसमें डालूंगे मैं एक मिर्ची काटकर डाल दी मिर्ची हमारा लाल हो गया है देखिए अब इसमें डालूंगे मैं एक प्याज काट रखी थी चोटी-चोटी टुक्रों में अब इसको हल के अट रच जाए निकाल के रखा था मत्र जैंगा है इए प्रेस ताजा मत्र है अब ऑचल रहा हूं प्र मार्केट में मट्र बहुत अच्छिए आ रहे हैं है तो मैंने सोचा क्यों होना मत्तर कहीं बना लिया जाए रिलेवन्राइच देखे हमारा मत्तर फूटने लगए है मत्तर हमारा अच्छे तरके सपग्या है इसमें डालूंगी ठोड़ा सा हल्दी भलदी को थोड़ा देर पका लूंगी मैं देखिए, हल्दी को मैंने पका लिया, अब इसमें डालूँगी मैं चावल, अब लेवा चावल, अब इसको अच्छी तरीके से मैं मिक्स कर लूँगी, देखिए, अब इसमें डालूँगी, स्वाधन निशार में नमक डालूँगी, आधा चमच मैंने नमक डाल दिया है, अब इसको थोड़ी दिर भूनूँगी, अब इसमें डालूँगी, मैं आधा चमच लेमन का जूस, जो की लेमन राइस के लिए ज़रूरी है, इसी से स्वाध बनता है, अब थोड़ी दिर इसको भून लूँगी, अब इसमें डालूँगी थोड़ा सा धन्या पत्ता, देखिए, हमारा लेमन राइस तैयार हो चुका है, यह बिल्कुल सिंपल सा लेमन राइस है, अगर कोई चीज ना हो, काजो किसमिस वगेरा, तो हम मटर से भी लेमन राइस बना सकते हैं, देखिए, अब मैं इसको, देखिए, हमारा लेमन राइस कितना अच्छा लग रहा ह बिल्कुल सिंपल तरीके से तयार किया गया लेमन राइस